ये ट्रेन कोचेस देख रहे हो, ये पुणे मेट्रो के कोचेस है। देखने में काफी मॉडर्न स्लीक है। एल्यूमिनियम से बने हैं ये कोचेस, जबकि बाकी कई सारे कोचेस हमारे देश के अंदर अभी भी स्टील या दूसरे मटेरियल से बनते हैं। इनके अंदर जो मॉडर्न एमिनिटीज आप सोच सकते हो वो भी इंस्टॉल की गई है। और ये कोचेस के अंदर की खास बात पता है क्या है? जनरली जो मेट्रो कोचेस आज भारत में है वो या तो बाहर से आए हैं या इंडिया के अंदर कोई फॉरेन कंपनी उन्होंने बनाया है, जैसे एल्स्टॉम या सीमेंस। लेकिन ये कोचेस हमारे देश के ही कंपनी ने बनाया है जिसका नाम है टीटागढ़। और ये कंपनी सिर्फ भारत के लिए नहीं लेकिन यूरोप के लिए भी ट्रेन बनाती है, लेकिन इसके बावजूद उसके बारे में ज्यादा जाना नहीं जाता। और इस टीटागढ़ कंपनी के बारे में आज हम जानेंगे कि कैसे एक गवर्नमेंट के कुछ कामों को सर्व करने वाली छोटी सी कंपनी कुछ दशकों के बीच में ही दुनिया के one of the most advance wagons coach manufacturing company में से एक बन गई। तो चलिए शुरू करते हैं। लाइसेंस राज एक ऐसा समय था जब गवर्नमेंट एक बहुत ही स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखती थी इकोनॉमी के ऊपर। देश में छोटी से बड़ी सभी इंडस्ट्रीज को मान्यता प्राप्त करने के लिए लाइसेंस की जरूरत थी, पर 1950 से 80s के दशक में किसी भी प्राइवेट कंपनी को ये जरूरी लाइसेंस पाना बहुत मुश्किल था, जिसके कारण कुछ ऐसे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स जहां इनोवेशन की खास जरूरत थी वहां पे डेवलपमेंट नहीं हो पाया और इन सेक्टर्स में सिर्फ गवर्नमेंट कंपनीज का ही राज था। पर 1991 के इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन पॉलिसी के बाद कई प्राइवेट प्लेयर्स ने इन सेक्टर्स में एंट्री की, जिन्होंने इंडियन इकोनॉमी और इनोवेशन के अंदर मॉडर्नाइजेशन के साथ में चेंजेस लाए। और कोलकाता बेस्ड titagarh wagons उन्हीं कंपनीज में से एक है और आज हम इसी कंपनी के बारे में जानेंगे। titagarh wagons limited वैसे साल 1997 में फाउंड की गई थी, पर टीटागढ़ को एक ब्रांड बनाने की शुरुआत लाइसेंस राज में ही शुरू हो गई थी। जगदीश प्रसाद चौधरी ये titagarh wagons के फाउंडर है, जिनकी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी दार्जिलिंग के एक टी एस्टेट में एज एन अकाउंट असिस्टेंट के रूप में हुई थी, जिसके बाद वो कोलकाता शिफ्ट हुए और इन्होंने BSCO या बेस्को के एक स्टील कास्टिंग कंपनी के लिए काम किया और ये स्टील कंपनी उस वक्त indian railways को सप्लाई देती थी। कुछ सालों बाद वो अपनी परफॉर्मेंस के दम पर बेस्को के सीईओ भी बन गए, पर इस वक्त उन्होंने अपनी खुद की स्टील कास्टिंग कंपनी खोलने का निश्चय कर दिया और साल 1982 में उन्होंने गवर्नमेंट की बंद पड़ी हुई ब्रिटानिया इंजीनियरिंग फाउंड्री डिवीजन को खरीद कर ये सपना पूरा किया। ये फाउंड्री टीटागढ़ में लोकेटेड थी, इसलिए उन्होंने इस बिजनेस का नाम दिया टीटागढ़ स्टील्स और रेलवे के बोगीज एंड कपलर्स की मैन्युफैक्चरिंग करना यहाँ पर शुरू किया। कुछ सक्सेस के बाद टीटागढ़ स्टील रेलवे कंपोनेंट्स भी बनाने लगी। इस बीच साल 1991 में इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन हो गया, जहां पे टीटागढ़ स्टील्स के जगदीश चौधरी की नजर देश के वैगन्स और कोच मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री पे पड़ी, जो कि फुल्ली गवर्नमेंट ओन्ड और कंट्रोल थी। सिर्फ कुछ चंद पीएसयू कंपनीज ही पूरे देश के लिए रेलवे वैगन्स मैन्युफैक्चरिंग करती थी और यहाँ कोई भी प्राइवेट प्लेयर नहीं था, जिसके कारण काफी साल रुकने के बाद साल 1997 में जगदीश चौधरी के द्वारा titagarh wagons limited को फाउंड किया गया और इसी के साथ titagarh wagons देश की पहली प्राइवेट वैगन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनी, जहां पर उन्होंने 180 वैगन्स के एनुअल कैपेसिटी के साथ प्रोडक्शन शुरू किया। अपने इनकॉर्पोरेशन के एक साल बाद 1998 में ही titagarh wagons को indian railways ने अपना पहला ऑर्डर भी दिया, जहां पर BOXN और BCNA टाइप के जो फ्रेट वैगन्स होते हैं उनको सप्लाई करने का ये ऑर्डर था। titagarh wagons की सफलता की शुरुआत यहाँ से हुई। साल 2000 में उन्होंने ISO 9002 का क्वालिटी सर्टिफिकेशन मिला। साल 2001 में उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बेली ब्रिजेस के मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी लाइसेंस मिला और साल 2002 में मिनिस्ट्री डिफेंस से ही वैगन्स ब्रिजेस के लिए उन्हें इंडस्ट्री पार्टनर के तौर पर रिकॉग्नाइज किया गया। साल 2003 में उन्होंने indian railway से कंटेनर फ्लैट वैगन्स के सप्लाई का ऑर्डर भी लिया और 2004 में उन्होंने अफ्रीका से अपना पहला इंटरनेशनल ऑर्डर लिया और अपनी सक्सेस वो धीरे धीरे इसी के जरिए बढ़ा रहे थे। अब आते हैं दौर पर जब titagarh wagons एक फुल्ली फ्लेज ब्रांड बन चुकी थी, जिसके कारण वो साल 2008 में BSE और NSE में लिस्ट हुई। इस वक्त titagarh wagons अपना बिजनेस थोड़ा डाइवर्सिफाई करना चाहती थी और वो दूसरे मार्केट्स में भी एंटर करने लगी। साल 2012 में उन्होंने कोलकाता के एक शिपयार्ड को एक्वायर किया, जहां पे इंडियन नेवी के लिए वो शिप्स मैन्युफैक्चर करने लगे। इसी तरह टीटागढ़ मरीन लिमिटेड के नाम से कंपनी स्थापित हुई और ये titagarh wagons की एक सब्सिडरी कंपनी बन गई। अब titagarh wagons इंटरनेशनल मार्केट में उतरना चाहती थी, जिसके लिए उन्होंने साल 2015 में दो बड़े इंटरनेशनल एक्विजिशंस किए, जहां का सबसे बड़ा एक्विजिशन था French cast steel bogie manufacturer Sambre Etneos और इस ब्रांड को अक्वायर करने के साथ उन्होंने Italian rail equipment firm Ferma Trasporti को भी एक्वायर किया, जिसके बाद टीटागढ़ फियरमा स्थापित हुई और ये इसी कंपनी की एक सब्सिडरी बनी। साल 2016 में इसी सब्सिडरी कंपनी को डबल डेकर trains बनाने का ऑर्डर मिला, जिसकी वैल्यू 65 मिलियन यूरोस की थी और इन्होंने ये वैगन्स बनाए। और इसके बाद titagarh wagons की subsidiary company Titagarh marine limited को इंडियन नेवी के लिए फ्यूल बार्जेस के कंस्ट्रक्शन का भी ऑर्डर मिल गया। साल 2019 में टीटागढ़ फेयरमा स्पा को पुणे मेट्रो के लिए 102 aluminium bodied metro rail coaches बनाने का ऑर्डर मिला, जिसमें से सिर्फ तीन मेट्रो रेक्स इटली में मैन्युफैक्चर की गई, जबकि बाकी सारे जो titagarh wagon limited के रेक्स थे वो उत्तर पारा प्लांट में मैन्युफैक्चर किए गए भारत में ही। साल 2020 में titagarh wagons limited ने CIMMCO limited नाम के गवर्नमेंट कंपनी को अपनी financial arm Titagarh capital private के द्वारा अक्वायर कर देती है और BIFR company को फाइनेंशियली सिक घोषित करते हुए इसे titagarh wagons के अंदर मर्ज कर देती है और बेसिकली इस एक्विजिशन को इसकी वजह से रिवाइव किया जाता है। फिलहाल titagarh wagons को कई सारे ऑर्डर मिले हैं, जहां पर रिसेंटली indian railways के चौबीस हजार एक सौ सतहत्तर वैगन्स या जो मालगाड़ी के डिब्बे होते हैं वो बनाने का ऑर्डर इनके पास में है, जिसकी वैल्यू 7,800 करोड़ से भी ज्यादा है। ये ऑर्डर उन्होंने 29 महीनों में डिलीवर करने का वादा किया है और इसके साथ साथ इंडियन नेवी के भी कई बड़े ऑर्डर्स इनके पास में है। इस वक्त titagarh wagons limited भारत की अकेली wagons and coach manufacturing company है जो वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड्स मेंटेन करती है और रिसेंटली उन्होंने हैदराबाद में एक नया ऑफिस डिजाइन भी खोला है, जहां पर वो अपने इटली बेस्ड टीटागढ़ फियरमा स्पा के डिजाइन और नॉलेज की एक्सपर्टीज को India में धीरे धीरे शिफ्ट कर रहे हैं और अपने मेट्रो कोचेस और ईएमयूज का डिजाइन भी यही करना शुरू कर चुके हैं। इसी के साथ उनका एबीबी नाम की एक स्वीडिश कंपनी के साथ में भी जॉइंट वेंचर चल रहा है, जिसके साथ में मिलकर वो ईएमयूज और एमईएमयू trains के लिए प्रपल्शन यूनिट्स भी बनाएंगे। वे कोलकाता के फाल्ता में भी एक शिपयार्ड बना रहे हैं, जिससे इंडियन नेवी और दूसरे गवर्नमेंटल बॉडीज के लिए वो स्पेशलाइज्ड शिप्स भी बनाएंगे। titagarh wagons ये दिखा पाई है कि Indian companies जो कहीं ना कहीं पर पीएसयूज को सर्व करने के लिए भी बनी थी, वो कंपनीज आज इंटरनेशनल लेवल पे कम्पीट कर सकती है और कंट्रोल से बाहर आने की वजह से प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से बहुत कम समय में चीज़ों को रेवोल्यूशनाइज कर सकता है, ये भी उन्होंने बताया है।